सुक्मा में देज आंदी तूफान की चपेट में चात्रा के उपर गिरा मुनगे का पेड चात्रा की मौके पर ही मौत हो गई है वही इलाज के लिए खायल अवस्था में चात्रा कुजला हस्पताल ले जाया गया तब तक चात्रा की मौत हो चुकी थी चात्रा चिंदगर्ड ब्लॉग के बिरसत्पाल की निवासी है इस घटना की चानकारी मिलते ही नगरपालिका अध्यक्षी राजु साहु एस जेम प्रीती दुर्गम एसी ट्राइबल गड़ेश सोरी अस्पताल पहुंचे और इस दुर्गटना की चानकारी नी चात्राबास प्रमान केक में देर शान को आई अचानक तेंज आधी तुफान के चलती चात्राबास परीसर में लगा मुनका का पेड गिर गया जिसकी चपेड में आने से चात्रा गंभी रूप से घैल हो गई घैल अवस्था में चात्रा को जलस्पताल ली जाया गया जहां उसका हैलाज के दुरान मौत हूँ गई है वहीँ इस हादसे के दुरान छात्रा ललीता नाग एक कमरे से दूसरे कमरे में जा रही पेड़ की चपेट में आकर दमने इसी छात्रा की मौत हूँ गई चपरासी ब्रंदा बंडू वच्छात्रा करिश्मा यादा विमला नाग ने बताया कि देर शाम साड़े आठ बजे के करीब ललीता किचन की तरफ जा रही थी इसी बीच जोरदार आवाज आई और ललीता की सीखने की आवाज से बाहरा कर देखा तो पेड़ गिरा हुआ था और पेड़ के नीचे ललीता दबी थी ललीता गंभी रूप से घायर थी और उसके सर से खून बहरा था उसे गंभी रिस्थिती में तदकाल अस्पताल ले जाये गया और अस्पताल पहुँचते ही उसने दम दोड़ गया बने जिला प्रमुक वा ब्लाग प्रमुक रिपोर्टर और पाए मौका प्रदेश की सब्च बड़ी न्यूज चैनल चतिसगर एक्सप्रेस न्यूज के साथ जूड़ने का 36 गड़ के सबी खबरे देखने के लिए देखते रहें 36 गड़ एक्सप्रेस नियूज सब्स्राइब करें और बैल आइकन दबाना ना भूले